नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. आटा, सत्तू, तेल, घी से लेकर दंत मंजन और साबुन, सर्फ, शैम्पू तक बेचने वाले रामदेव इन दिनों बहुत बेचैन हैं। डॉक्टरों से निरंतर बदतमीजी के लिए बदनाम हो चुके संस्कारी, कारोबारी, सलवारी और इश्तिहारी रामदेव की प्रचंड बेचैनी की वजह बताएंगे आपको, लेकिन पहले एक अपील। Article19 India को अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन दबा दीजिए और अगर Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर लीजिए। इससे हमारे वीडियो आपको तुरंत मिल जाया करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं कहानी रामदेव की। आटा सत्तू स्वामी की हालत क्यों खराब है, ये तो आप जानते ही हैं कि रामदेव एक धंधेबाज हैं और जितने बड़े धंधेबाज हैं उससे बड़े बतौलेबाज हैं। उनके झूठ बोलने की आदत से मोदी जी भी घबराए रहते हैं। मसलन बीजेपी सत्ता में आएगी तो काला धन आ जाएगा, मोदी जी पीएम बन जाएंगे तो पेट्रोल 30 रुपया लीटर मिलने लगेगा, हमारी दवा WHO certified है, वगैरह वगैरह। हिम्मत देखिए, बूटी बेचने के लिए बंदा WHO के नाम पर देश के दो-दो मंत्रियों के सामने सफेद झूठ बोल गया। WHO को सफाई देनी पड़ी कि ना भैया, झांसे में मत आना, अपना कोई लेना देना नहीं। दरअसल रामदेव ने लोगों को झांसे में लेने के लिए ऐसे ऐसे झूठ बोले हैं कि वो गलती से भी अपना पेट्रोल डीजल का नाम लेते हैं और न ही काले धन का। उनको पता है कि जली भुनी जनता क्या हाल करेगी। लोग ट्विटर पर, Facebook पर सत्तू स्वामी को जब तब याद भी दिलाते रहते हैं कि भैया बित्ते भर की जुबान को काट मार गया क्या, लेकिन मजाल कि कुछ बोल दे, क्योंकि बीजेपी वालों ने समझा दिया है कि भैया ये सब काले धन, सफेद धन, डीजल, पेट्रोल, सस्ता महंगा के चक्कर में मत पड़ो, हम हैं ये सब करने के लिए, धंधा करते हो वही करो, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। लेकिन रामदेव को रह रहकर उबाल मारता रहता है। अच्छा, झूठ आदमी केवल मजबूरी में नहीं बोलता है, कई लोग आदतन भी झूठ बोलते हैं और फितरतन भी। ऐसे ही लोगों में अपने आटा सत्तू स्वामी रामदेव भी हैं। बोल गए कि ये डॉक्टर वॉक्टर क्या होते हैं, ये हमारा इलाज क्या करेंगे, दोनों टीका लगवाने के बाद भी इनके तो खुद ही 1000 लोग मर गए।
एक हजार डॉक्टर तो अभी कोरोना की डबल वैक्सीन लगाने के बाद मर गए। कल क्या समाचार है? कितने? एक हजार डॉक्टर डबल वैक्सीन लगाने के बाद भी मर गए। अपने आप को ही नहीं बचा पाई, वो कैसी डॉक्टरी।
सवाल उठा कि भाई आटा सत्तू स्वामी को ये आंकड़ा मिला कहां से? सरकार ने तो नहीं दिया, कम से कम आधिकारिक तौर पर तो नहीं बताया है। हर्षवर्धन ने कान में फूंक दिया हो तो नहीं पता। आवाज उठने लगी कि यह आदमी टीके के खिलाफ लोगों को भड़का रहा है, इस पर तो मुकदमा होना चाहिए। तो आटा सत्तू स्वामी बदसलूकी पर उतर आए।
बोले, मुझे डॉक्टर बनना है, टर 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 करते रहते, टर बनना है, टर डॉक्टर।
यह इंतहा थी। डॉक्टरों के सबसे बड़े संगठन इंडियन मेडिकल एसोसिएशन यानी आईएमए ने कहा कि यह बदतमीजी नाकाबिले बर्दाश्त है, या तो सरकार इस आदमी को खुद समझाए, नहीं तो हम इसको सबक सिखाएंगे। हर्षवर्धन तो खैर क्या ही समझाते, आईएमए ने अपने तरीके से सत्तू स्वामी को लाइन पर लाने की ठानी। उत्तराखंड चैप्टर ने मानहानि का नोटिस ठोक दिया कि या तो माफी मांगो और नहीं तो 1000 करोड़ रुपया भरने के लिए तैयार रहो। रायपुर में तो आईएमए ने बाकायदा मुकदमा दर्ज करा दिया सिविल लाइन थाने में, धारा 186, धारा 188, धारा 269 समेत कई धाराओं में कि रामदेव ने न केवल डॉक्टरों के बारे में दुष्प्रचार किया है बल्कि महामारी एक्ट का भी उल्लंघन किया है, लोगों को टीके के बारे में बरगलाया है। इस आदमी को दरअसल सजा मिलनी चाहिए।
टर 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 करते रहते, टर बनना टर, डॉक्टर।
रायपुर की ही तरह एक एफआईआर पटना में भी दर्ज हुई कि पिछले एक साल से रामदेव डॉक्टर बिरादरी, भारत सरकार, भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद यानी आईसीएमआर और दूसरे फ्रंटलाइन संगठनों द्वारा महामारी के इलाज में उपयोग की जा रही दवाओं के खिलाफ सोशल मीडिया पर लोगों को बरगला रहे हैं। इस आदमी को सजा दीजिए। मुकदमों शिकायतों का सिलसिला चल पड़ा। सत्तू स्वामी ने पूरी हुकूमत को चुनौती दे डाली कि कोई जरा छू कर दिखा दे।
खैर अरेस्ट तो किसी वो जो है उन, उन, उनका उनका बाप भी कोई नहीं कर सकता स्वामी रामदेव को।
बोल तो गए, लेकिन जब सोचा कि झुमरी तिलैया से झंझारपुर और बिलासपुर से बहरामपुर तक का थानेदार प्रेम पत्र भेजने लगेगा तो रामदेव की रूह फना हो गई। भागे भागे पहुंचे सुप्रीम कोर्ट, हुजूर ऐसे तो ये लोग भूत बना देंगे और हम तो वैसे भी झोला छाप अनपढ़ नादान हैं, कोई डिग्री विग्री भी नहीं हमारे पास, कैसे करेंगे, कुछ कीजिए।
तो मैंने कहा डॉक्टर बनना है तो स्वामी रामदेव जैसा बन जिसके पास में कोई डिग्री नहीं और सबका डॉक्टर है।
अनपढ़ होने पर लोगों को शर्म आती है, लेकिन आटा सत्तू स्वामी दांत निपोर कर हंसते हैं पूरी ढिठाई के साथ।
टर बनना टर, डॉक्टर।
लेकिन जब मामले दर्ज होने लगे तो सारी हेकड़ी हवा हो गई। सुप्रीम कोर्ट में अर्जी लगाई कि हुजूर ये लोग गलत गलत खेल रहे हैं, हम तो सोचे थे कि खेल हमारे हिसाब से होगा, लेकिन ये लोग तो कानून कानून खेलने लगे, ये वाला तो हमने खेला ही नहीं है कभी। सारे मामलों को दिल्ली ट्रांसफर कर दीजिए और जब तक ट्रांसफर नहीं होता है सारी एफआईआर पर रोक लगा दीजिए। एक ही बात पर इतने मुकदमे ठीक नहीं है मिलॉर्ड।
रामदेव ने अपनी याचिका में बहुत लंबी टर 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 की है।
टर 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 करते रहते।
रामदेव की बेचैनी का अंदाजा इसी से लगाइए कि वो तब तक जांच में शामिल होना नहीं चाहते जब तक मामले दिल्ली न ट्रांसफर हो जाएं। उन्होंने कहा, माना कि हमने बहुत कुछ बोल दिया था, लेकिन सॉरी भी तो बोला था, मिनिस्टर साहब को चिट्ठी भी तो लिखी थी, लेकिन इसके बाद भी 7 जून को पटना में एफआईआर करा दी, 17 जून को बिलासपुर में एफआईआर करा दी। एक ही चीज के लिए इतने भांति-भांति के मुकदमे न्याय की प्रक्रिया के लिए ठीक नहीं है मिलॉर्ड। दोनों को जोड़कर दिल्ली भेज दीजिए। मतलब सत्तू स्वामी को जांच अपनी पसंद की पुलिस से चाहिए, सुनवाई अपनी पसंद की अदालत में चाहिए। कमाल है। लेकिन बवाल इतना ही नहीं है। दिल्ली हाईकोर्ट में पहले से ही आईएमए ने एक मुकदमा ठोक रखा है। इस पर 13 जुलाई को सुनवाई होनी है। इसमें केंद्र सरकार के साथ ही आईएमए की छत्तीसगढ़ और बिहार शाखा को भी जवाब देना है। यह तो हुई कोर्ट और पुलिस की कहानी। शुद्ध तेल बेचने वाले रामदेव मिलावटी तेल के लफड़े में भी फंस गए हैं। मई के महीने में ही राजस्थान सरकार ने पतंजलि के रैपर में तेल पैक कर रहे अलवर के कारखाने पर छापा मार दिया। इसका माल पतंजलि अपने ठप्पे के साथ बेचता था। लोग सोच रहे थे कि सत्तू स्वामी ने कहा है तो शुद्ध ही होगा, यहां तो नजारा ही अलग था। इसकी जांच अलग चल रही है। तो कुल मिलाकर सत्तू स्वामी बहुत लंबे लफड़े में फंस गए हैं। अब वो करते रहे टर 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 टर
टर टर टर टर टर टर टर टर करते रहते।
इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर ही लीजिए, बेल आइकॉन दबा दीजिए, घंटी जैसी आकृति, हमारे वीडियो आपको सबसे पहले मिल जाया करेंगे। लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों, परिचितों, रिश्तेदारों, समूहों में हमारे वीडियो लिंक्स को शेयर कीजिए, साझा कीजिए। नमस्कार।